जय श्री राम दोस्तों, Guneshwar Gyan Ganga यूट्यूब चैनल में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। आज हम इस वीडियो के माध्यम से जानेंगे kundli में तीसरे भाव के स्वामी का kundli के बारहों भाव में किस प्रकार का प्रभाव रहता है। यह जानने से पहले आपको यह जानना आवश्यक होगा कि आपकी kundli में तीसरे भाव का स्वामी कौन है। तो उसके लिए आपको यह भाव देखना होगा। यह भाव कहलाता है तीसरा भाव। तो यहाँ पर जो भी संख्या लिखी हो तो उस संख्या से कौन सी राशि आती है वह आपको देखना होगा। जैसे अगर यहाँ पर दस नंबर लिखा होगा तो आपकी यहाँ पर शनिदेव बन जाएंगे। दस नंबर से मकर राशि बनती है। दसवें नंबर की राशि है मकर राशि और उसके स्वामी है शनिदेव। तो ऐसे ही यहाँ पर तीन नंबर लिखा है तो इस कुंडली में बुध देव बने पराक्रमेश, तीसरे भाव के स्वामी। तो ऐसे ही आप भी देख लीजिए आपकी कुंडली में कौन है। तो उसे देखने के बाद आपको यह जानना होगा कि तीसरा भाव किन किन चीज़ों का कारक है। तीसरा भाव है हमारे छोटे भाई बहनों का और हमारे स्वयं के पराक्रम का भाव है, धैर्य कितना है हमें धैर्य का, हमारे कम्युनिकेशन स्किल का भाव है, माता पिता की मृत्यु का भाव है, हमारी आयु का भाव है और गुप्त शत्रुओं का भाव है। अब यह इस भाव का स्वामी अगर जन्म कुंडली में आपके लगन में बैठ जाए, आपके पहले घर में आकर आपके शरीर में बैठ जाए, यह आपके शरीर का भाव है, पहला घर, यह आपके शरीर में बैठेगा तो इस वजह से आप शारीरिक रूप से बलवान हो सकते हैं। अगर यह कोई शुभ ग्रह हो तो आपको यह अच्छे प्रभाव देगा। ऐसे में आप ज्ञानवान होंगे, बलवान होंगे, विवेकी होंगे और आप विनम्र होंगे, स्वभाव से अच्छे होंगे। अगर वहीं यह कोई क्रूर ग्रह बन जाता है तो आपके स्वभाव में थोड़ा क्रूरता आ जाएगी, लेकिन फिर भी आप पराक्रमी तो बने रहेंगे, पराक्रमी आप ज़बरदस्त रहेंगे, पूरे जीवन काल में आप पराक्रमी बने रहेंगे। आपके कम्युनिकेशन स्किल भी अच्छी रहेगी, आपके वाणी वाणी का प्रवाह अच्छा रहेगा, बोलते वक्त आपकी बातें दूसरों को अपनी ओर आकर्षित करेंगी, कुछ इस प्रकार की आपकी वाणी भी रहेगी। यदि kundli में तीसरे भाव का स्वामी दूसरे भाव में बैठे तो यह अपने से बारहवें में है और यह भाव हमारे वाणी का भाव है, कुटुंब का भाव है, नेत्र पड़ोसियों का भाव है।
तो अपने से बारहवें जाने के कारण तीसरे भाव का स्वामी दूसरे भाव में बैठकर दूसरे भाव का व्यय करेगा। अब व्यय करेगा तो ऐसा जातक अत्यधिक बोलने वाला हो सकता है और इसी कारण उसके कुटुंब में थोड़ा अनबन रह सकती है अत्यधिक बोलने के वजह से। ऐसा जातक कभी-कभी असत्य भी बोल देता है, असत्यवादी बन जाता है। ऐसे जातक के नेत्रों में भी कष्ट देखा गया है। ऐसे जातकों को नेत्र पीड़ा, नेत्र रोग, इन इन सब चीज़ों का ध्यान रखना होता है और इनसे बचना होता है। यदि तीसरे भाव का स्वामी तीसरे ही भाव में बैठे तो ऐसे में यह भाव बलवान हो जाएगा। तीसरे भाव का स्वामी तीसरे भाव में बैठकर भाव की वृद्धि करेगा। ऐसे में जातक के भाई बहन, यार दोस्त सभी उसका सपोर्ट करने वाले होंगे। जातक का खुद का पराक्रम अद्भुत होगा। जातक अपने पराक्रम से हर वो चीज़ जो वो चाहता है उसे पा लेने वाला होगा। जातक धर्म कर्म में भी बढ़ चढ़कर कार्य करने वाला होगा। धर्म के कार्यों में भी वह बढ़ चढ़कर भागीदारी निभाने वाला होता है। ऐसा जातक ऐसा जातक अपने शत्रुओं के लिए काल होता है। ऐसा जातक अपने शत्रुओं को रुलाए बिना नहीं छोड़ता है। ऐसा जातक अपने शत्रुओं को हमेशा अपने जूते के नीचे दबाए रखता है। ऐसा जातक अत्यंत ही पराक्रमी होता है। अपने पराक्रम के चलते वह किसी को भी कुछ नहीं समझता है। अगर यहाँ पर कोई क्रूर ग्रह आ जाता है तो ऐसे में जातक फिर किसी को भी कुछ नहीं समझने वाला होता है। वह अपने को शहंशाह समझता है। अगर ऐसे ग्रह पर, किसी क्रूर ग्रह पर, किसी अशुभ ग्रह की दृष्टि बन जाती है तो ऐसे में जातक अत्यंत ही क्रूर बन जाता है, फिर वह हत्याएं करने लग जाता है। ऐसा जातक यदि कुंडली में तीसरे घर का स्वामी चौथे घर में बैठा हो, सुख भाव में, यह घर सुखों का है, भूमि भवन वाहन का है, अचल संपत्ति का है, गड़ा हुआ धन भी देखा जाता है यहाँ से, छाती के ऊपरी भाग का भी यह घर है, हमारे चेस्ट का यह भाग है और माता का है। यदि दूसरे यदि तीसरे भाव का स्वामी चौथे घर में बैठे तो यह अपने से दूसरे घर में आ जाएगा और ऐसे में कोई भी ग्रह अपने भाव से दूसरे भाव में जाता है तो फिर उस भाव की वह वृद्धि करता है, क्योंकि यह हमारा लगन है पहला घर और यह दूसरा भाव है, तो लगन की वृद्धि करता है दूसरा भाव। उसी प्रकार से हर भाव से दूसरा भाव उस भाव की वृद्धि करेगा। वैसे में तीसरा भाव चौथे भाव की वृद्धि करेगा जब तीसरे भाव का स्वामी चौथे भाव में बैठा हो। तो ऐसे में जातक की माता भी अत्यंत ही पराक्रमी हो सकती है, जातक को अत्यंत सपोर्ट करने वाली हो सकती है और ऐसे जातक के पास बड़ा भूमि भवन वाहन हो सकता है। ऐसा जातक संपत्तिवान हो सकता है और ऐसे जातकों को अच्छा सुख वैभव मिलता है पूरे जीवन काल में। और ऐसे जातक अपने पराक्रम के माध्यम से सुखों को निरंतर बढ़ाते रहते हैं और सुखों का उपभोग करते हैं। यदि तीसरे घर का स्वामी पांचवें घर में आ जाए, यह भाव है संतान का, बुद्धि विद्या का, यश का, उन्नति का, मंगल कार्यों का भी यही भाव है। नैनिहाल हृदय रोगों के, हृदय रोग के लिए भी यही भाव देखा जाएगा। ऐसी स्थिति में जब तीसरे भाव का स्वामी पांचवें भाव में आता है तो ऐसा जातक अपने अपने पराक्रम से अपनी पढ़ाई को जारी रखता है और अपने ही प्रयास से अपनी पढ़ाई को उच्च स्तरीय बनाता है और विद्वान बनता है। ऐसा जातक खुद से पढ़ाई करता है, उसे किसी का सपोर्ट ना भी मिले तो वह खुद कहीं कार्य करता है और पढ़ साथ साथ पढ़ाई करता है। ऐसा जातक पूरे जीवन काल में सीखने की प्रक्रिया को कभी भी नहीं त्यागता है। ऐसा जातक पूरे जीवन काल में एक विद्यार्थी के रूप में रहता है और निरंतर वह सीखते रहता है। ऐसा जातक अपने सीखने की प्रवृत्ति के कारण उन्नति में उन्नति को प्राप्त होता है। यदि तीसरे घर का स्वामी छठे घर में बैठा हो, यह घर है रोगों का, शत्रु, चिंता, मुकदमेबाजी, मामा का, मामा पक्ष नैनिहाल का। यदि तीसरे भाव का स्वामी छठे भाव में बैठा हो तो यह रोग, शत्रु, ऋण, चिंता, इन सभी चीज़ों को ध्वस्त कर देता है। जातक अपने पराक्रम से सभी रोगों को, शत्रुओं को, मुकदमेबाजियों को सभी जगह पर वह जीत हासिल करता है और अपना एक बुलंद झंडा गाड़ता है ऐसा जातक। यदि यहाँ पर कोई क्रूर ग्रह बने तो ऐसा जातक अत्यंत ही पराक्रमी, एक शेर के समान पराक्रम करने वाला और एक क्रूर शेर बनता है। ऐसे जातक से ऐसे शत्रु भी भय खाते हैं यदि कोई यहाँ पर क्रूर ग्रह हो। यदि यहाँ पर शुभ ग्रह हो तो भी जातक का वह कुछ बिगाड़ नहीं पाते, लेकिन जातक ऐसा अपने शत्रुओं से भिड़ता नहीं है, वह अपनी बुद्धिमत्ता से शत्रुओं से पार पा लेता है, लेकिन वह भिड़ता नहीं है। यहाँ पर कोई क्रूर ग्रह हो तो वह उनको छठी का दूध याद दिला देता है। यदि तीसरे घर का स्वामी सातवें घर में बैठा हो, सातवां घर है विवाह का, जीवन साथी का, काम वासना, साझेदारी, दैनिक व्यवसाय, व्यवसाय का भी, तो ऐसे में जातक अगर शुभ ग्रह हो तो यहाँ पर उसकी अपने जीवन साथी के साथ काफ़ी अच्छी बनती है और अच्छा जीवन यापन होता है। वहीं अगर कोई क्रूर ग्रह हो तो ऐसे में जातक अपने पराक्रम को अपने वैवाहिक जीवन में लाता है, जिसके कारण उसके वैवाहिक जीवन में उथल-पुथल मच जाती है और ऐसे में उनके शादीशुदा जीवन में अनबन होती है और जिसके कारण जातक को अनेकों कष्टों का सामना करना पड़ता है। और साझेदारी में भी ऐसा जातक अपनी साझेदारियों को नहीं निभा पाता है यदि यहाँ पर कोई क्रूर ग्रह हो तो। अगर शुभ ग्रह हो तो तो जातक के वारे न्यारे हो जाते हैं, जातक सभी जगह से लाभ पाता है और लाभान्वित होता है। वहीं तीसरे भाव का स्वामी अगर आठवें घर में बैठा हो तो ऐसा जातक कैसा होगा, क्योंकि यह घर है मृत्यु का, आयु का भी है, मृत्यु का भी है और आकस्मिक धन लाभ का है, विदेश यात्राओं का है, आकस्मिक दुर्घटना का है, रोगों का है और आकर्ष आकस्मिक परिवर्तन का है। जो आकस्मिक परिवर्तन हो जाता है, एकाएक परिवर्तन हो जाते हैं जीवन में, पता नहीं चलता है, तो वो सब यहीं से देखे जाते हैं, क्योंकि यह है गुप्त। इस भाव को पहले ही जब तीसरे भाव का स्वामी आठवें भाव में बैठता है तो ऐसा जातक अत्यंत ही पराक्रमी स्वभाव का होता है, जिस कारण वह गुप्त विद्याओं में रुचि रखता है, जिसके कारण ऐसे जातकों के पास गुप्त जानकारी, गुप्त नॉलेज, गुप्त विद्या की समझ होती है, जिसके कारण यह किसी भी जातक को अपनी बातों में उलझा देते हैं और अपने पक्ष में ले लेते हैं। ऐसा करके यह लोग धन कमाते हैं और ऐसे जातक ज़्यादातर आपको प्रॉपर्टी डीलिंग में भी मिल सकते हैं। ऐसे जातक विदेश में जाकर भी धन कमाते हैं। ऐसे जातकों को आकस्मिक रूप से भी धन लाभ होता है, क्योंकि तीसरे भाव का स्वामी आठवें भाव में बैठेगा तो वह धन भाव को देखेगा। धन भाव को देखने के कारण ऐसे जातकों को आकस्मिक रूप से भी धन लाभ होता है और यह धनवान होते हैं अपने जीवन काल में। वैसे तो यह काफ़ी चतुर होते हैं, अपने कार्यों को सिद्ध करने में लगे रहते हैं, दूसरों के कार्यों से इनको ज़्यादा मतलब नहीं होता है, खाली मतलब के लिए साथ में खड़े रहते हैं, लेकिन अंदर से ये अपने कार्यों के लिए खड़े रहते हैं। आपको लगेगा कि आपके कार्य के लिए आपके साथ खड़े हैं, लेकिन इन ये मन से अपने कार्य के लिए आपके साथ खड़े हैं, ना कि आपके कार्य के लिए। कुछ इस प्रकार की प्रवृत्ति होती है ऐसे जातकों की। यदि तीसरे भाव का स्वामी नौवें भाव में बैठता है तो नवा भाव है आपका भाग्य का, धर्म, तीर्थ स्थलों का भाव है, यश है आपका, यश देखा जाता है, यात्राएं देखी जाती हैं, साला साली देखी जाती है, संन्यास संन्यास देखा जाता है, संन्यास्त जीवन देखा जाएगा, शिक्षा, उच्च शिक्षा और गुरु, गुरुजन, यहाँ से इन सब चीज़ों का विचार होता है। तो ऐसा जातक, जिन जातकों का तीसरे भाव का स्वामी नौवें भाव में बैठा हो, तो ऐसे जातक कभी-कभी सब कुछ भाग्य के भरोसे छोड़कर बैठ जाते हैं और कार्य को करते नहीं हैं, जिस कारण उनको पछताना पड़ता है। हमारी कुंडली में भाग्य भाव के सामने है पराक्रम भाव। जब हम पराक्रम करेंगे तब हमको भाग्य मिलेगा। पहले है पराक्रम, फिर है भाग्य। पहले पराक्रम करना होगा, उसके बाद भाग्य की प्राप्ति होती है। यदि जातक अच्छा पराक्रम करने वाला हो तो जातक का भाग्य दिन प्रतिदिन बढ़ता रहता है और जातक को अच्छा सहयोग देता है और जातक एक नीतिवान होता है, धार्मिक होता है। ऐसा जातक यदि वह शुभ ग्रह हो तो ऐसे जातक को अच्छा राजयोग की प्राप्ति होती है, क्योंकि तीसरे भाव का स्वामी भाग्य भाव में बैठेगा तो ऐसे जातक को वह ऐसे ऐसे शुभ गुण प्रदान करेगा जो जातक को एक श्रेष्ठ ऊंचाई तक ले जाएंगे और ऐसा जातक अपने जीवन काल में संपन्न होगा सभी सुख सुविधाओं से। यदि तीसरे भाव का स्वामी दसवें भाव में बैठा हो, दसवें घर में, दसवां घर है हमारे पिता का, राज्य का, कर्म का, कारोबार, पद, प्रभुता, अधिकार का और प्रतिष्ठा, राजयोग का।
तो जब तीसरे भाव का स्वामी दसवें घर में बैठता है तो यह महान राजयोग बना देता है। यहाँ पर चाहे क्रूर ग्रह हो चाहे शुभ ग्रह हो, ऐसा जातक अत्यंत ही पराक्रमी होता है और ऐसा जातक किसी न किसी उच्च पदवी को अवश्य प्राप्त करता है। ऐसा जातक सरकारी क्षेत्र में अच्छा उन्नत होता है और अच्छी पदवी प्राप्त करता है। ऐसा जातक श्रेष्ठ राजयोग प्राप्त करता है। जिस भी जातक की जन्म कुंडली में तीसरे भाव का स्वामी दसवें घर में बैठा हो, यदि तीसरे भाव का स्वामी ग्यारहवें घर में बैठा हो तो ऐसी स्थिति में ग्यारहवां घर होता है लाभ का, आय का, उपलब्धियों का, मनोकामनाओं की पूर्ति का और बड़े भाई का और पुत्र वधु का। यह भाव इन सब चीज़ों का होता है। तो ऐसे में जब तीसरे भाव का स्वामी लाभ भाव से संबंध बनाता है तो ऐसे में जातक के लाभ में वृद्धि करवाता है, क्योंकि तीसरा भाव आपके पराक्रम का है और यह भाव आपके लाभ का है। अगर जातक पराक्रमी है और लाभ भाव भी मजबूत है तो वह अपने पराक्रम से लाभ पाकर ही रहेगा और पाता है। ऐसा व्यक्ति मनोकामनाओं की ऐसे जातकों की पूर्ति होती है और ऐसे जातकों को अपने बड़े भाई का सहयोग मिलता है और वह उनको अच्छी शिक्षा प्रदान करता है और बड़े भाई से उनको अच्छा लाभ होता है। जब तीसरे भाव का स्वामी बारहवें भाव में बैठा हो तो बारहवां भाव है व्यय का, मोक्ष का, सैया सुख का भाव है। यह विदेश यात्राओं का भाव भी यह है, हानि का भाव है, अस्पताल का भाव है, मृत्यु का भाव, मृत्यु के बाद मोक्ष का भाव, यह भाव इन सब चीज़ों का होता है। व्यय भाव में तीसरे भाव के स्वामी का जाने का सीधा सा यह अर्थ है कि जातक अत्यंत ही पराक्रमी है, क्योंकि यह है व्यय का भाव और यह है आपके पराक्रम का भाव। जातक हर जगह पर अपनी पराक्रम करता है, अपना पराक्रम दिखाता है, अपने पराक्रम से कार्यों को सिद्ध करना चाहता है। ऐसा जातक होने को तो अत्यंत पराक्रमी होता है, लेकिन जहाँ पर सुई की जरूरत हो वहाँ पर भी वह संबल लेके आ जाता है। ऐसा जातक ऐसा जातक हर जगह पर पराक्रम करता है, जिस कारण ऐसे जातकों को लाभ की जगह हानि उठानी पड़ती है। और अगर यह अपने पराक्रम करने के स्वभाव को संयमित करें, जितना होना चाहिए उतना करें, तो इनको अच्छा लाभ मिलेगा। ऐसे में इनको बढ़िया लाभ मिलेगा अपने पराक्रमेश से और यह एक श्रेष्ठ जीवन व्यतीत कर पाएंगे। अन्यथा यह जहाँ तहाँ पराक्रम करके अपने पराक्रमेश की पराक्रम के बदौलत और अपने उग्र स्वभाव के कारण अपने बनते हुए कार्यों को बिगाड़ देंगे। कुछ इस प्रकार की प्रवृत्ति होती है। तीसरे भाव के स्वामी का हमने आपको kundli के बारहों भाव में फल प्रदान किस प्रकार का करते हैं वह यह बताने की चेष्टा करी। यदि आपको यह वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, लाइक कर दीजिएगा, कमेंट कर दीजिएगा, ताकि हम आपके लिए ऐसी ही वीडियो निरंतर लाते रहें। आप सभी के ऊपर महादेव की कृपा सदा बनी रहे। हर हर महादेव। नमस्कार जी।